हेलो माय डियर स्टूडेंट, आपका स्वागत है जीव विज्ञान के एक नए वीडियो में। तो फ्रेंड, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मनुष्यों में लिंग निर्धारण कैसे होता है। फ्रेंड, लिंग निर्धारण जो टॉपिक है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्लास ट्वेल्व के लिए भी और अदर एग्जाम्स के लिए भी। तो देखिए फ्रेंड, क्या है मनुष्यों में लिंग निर्धारण, जो कि आपके एनसीईआरटी बुक में क्लास ट्वेल्व में पेज नंबर 95 पर दिया हुआ है, आप वहां से भी इसे देख सकते हैं इस टॉपिक को, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड, हम लोग देखते हैं कि मनुष्यों में लिंग निर्धारण, जिसे इंग्लिश में कहते हैं gender determination इन ह्यूमन, यानी कि मनुष्यों में लिंग निर्धारण किस प्रकार से होता है, कौन से गुणसूत्र इसमें सहायता करते हैं और कितने प्रकार के गुणसूत्र पाए जाते हैं मनुष्यों में। तो इन सभी टॉपिक को हम मैं आपको इस वीडियो में चर्चा करूंगा। तो फ्रेंड, एक रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जो न्यू वीडियो भेजूं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड, हम देखते हैं कि परिभाषा सबसे पहले लिंग निर्धारण की हम परिभाषा देखते हैं कि लिंग निर्धारण की डेफिनेशन क्या होगी, क्योंकि अगर आपसे पूछा जाए board exam में कि भाई मनुष्यों में लिंग निर्धारण किस प्रकार होता है, यानी कि लिंग निर्धारण किसे कहते हैं, तो आप लोगों को परिभाषा जानना आवश्यक है। तो देखिए, लिंग निर्धारण ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम लैंगिक जनन, अब लैंगिक जनन क्या होता है फ्रेंड, जब नर और मादा युग्मक आपस में मिलते हैं तो क्या होता है, निषेचन होता है। निषेचन के पश्चात यानी कि नर और मादा युग्मक दोनों भाग लेते हैं लैंगिक जनन में, तो हम लैंगिक जनन से उत्पन्न होने वाला प्राणी नर है या मादा, यानी कि फ्रेंड लिंग निर्धारण ऐसी प्रक्रिया है जिसकी सहायता से हम यह पता लगा सकते हैं कि जो लैंगिक जनन के बाद, जो निषेचन के बाद जो उत्पन्न होने वाला प्राणी नर है या मादा, यानी कि लड़का है या लड़की, ठीक है। तो इसका पता लगा सकते हैं हम लिंग निर्धारण की सहायता से। लिंग निर्धारण में यही होता है, ठीक है। अब फ्रेंड, सबसे मेन पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट नीचे आपके सामने लिखा हुआ है, इसी पर पूरा लिंग निर्धारण की प्रक्रिया निर्भर करती है। लिंग निर्धारण, लिंग का निर्धारण गुणसूत्रों पर निर्भर करता है, यानी कि फ्रेंड गुणसूत्र ही लिंग का निर्धारण करते हैं, यानी कि नर है या मादा, लड़की है या लड़का, ये जो है फ्रेंड निर्धारण करते हैं गर्भ में कौन, लिंग, यानी कि फ्रेंड गुणसूत्र क्रोमोसोम जो होते हैं फ्रेंड वही लिंग का निर्धारण करते हैं, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। अब फ्रेंड देखिए, मनुष्यों में कुल गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, क्या आप लोग बता सकते हैं? तो होती है फ्रेंड छियालीस। अगर आपको पता होगा तो आप कमेंट में जरूर बताएं कि मुझे पता था। तो छियालीस गुणसूत्र होते हैं फ्रेंड। अब छियालीस को हम तेईस जोड़ी के रूप में भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तेईस जोड़ी का मतलब एक, एक जोड़ी में कितने होते हैं, दो। तो तेईस जोड़ी मतलब छियालीस गुणसूत्र, ठीक है, छियालीस क्रोमोसोम होते हैं मनुष्य में जो होते हैं फ्रेंड, वो छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। आपको बहुत अच्छे से इसे लर्न कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मनुष्य में कुल गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है फ्रेंड, छियालीस, और जिसे इंग्लिश, जिसे हम अदर वर्ड में क्या कह सकते हैं, तेईस जोड़ी। अब फ्रेंड गुणसूत्र भी दो प्रकार के होते हैं, मैं पहले ही बता चुका हूं। एक है दैहिक या कायिक अथवा समजात गुणसूत्र। फ्रेंड ये दैहिक गुणसूत्र, कायिक गुणसूत्र और समजात गुणसूत्र तीनों एक ही हैं। आप चाहे कहें दैहिक गुणसूत्र, चाहे उसे कायिक गुणसूत्र कहें, चाहे समजात गुणसूत्र, तीनों पूछा जाए तो एक ही टॉपिक है, ठीक है। तो दैहिक या कायिक गुणसूत्र कितने होते हैं फ्रेंड? यहाँ पर 22 जोड़ी जो होते हैं, यानी कि 44 गुणसूत्र जो होते हैं, 22 जोड़ी, ठीक है, इन्हें हम कहते हैं फ्रेंड दैहिक या कायिक या समजात गुणसूत्र। समजात का मतलब ये नर और मादा दोनों में समान होते हैं, ठीक है। दैहिक या कायिक गुणसूत्र जो होता है फ्रेंड, ये नर और मादा दोनों में समान होता है, ठीक है। तो दैहिक या कायिक अथवा समजात गुणसूत्र जो होते हैं मनुष्यों में 44 होते हैं और 22 जोड़ी भी इसे कह सकते हैं। अब फ्रेंड दूसरा क्या है, एलोसोम या लिंग गुणसूत्र। अब इसी लिंग गुणसूत्र का फ्रेंड, इसी लिंग गुणसूत्र से लिंग का निर्धारण होता है, ये आपको याद रखना है। तो इसे एलोसोम भी कहते हैं। तो ये होता है फ्रेंड जब 44 गुणसूत्र हो गए, यानी कि 22 जोड़ी तो एक जोड़ी तो बचा, यानी कि दो गुणसूत्र जो होते हैं, एक जोड़ी गुणसूत्र होता है लिंग गुणसूत्र, ठीक है। I hope कि आपको इतना समझ में आ चुका होगा। ये जो फ्रेंड लिंग गुणसूत्र है, यही लिंग का निर्धारण करते हैं, ठीक है। अभी मैं आपको आगे भी बताऊंगा। तो देखिए गुणसूत्र दो प्रकार के होते हैं, दैहिक, कायिक या समजात, ये तीनों एक ही हैं। गुणसूत्र इस जो होते हैं 44 इनकी संख्या होती है, यानी कि 22 जोड़ी, और एलोसोम या लिंग गुणसूत्र की संख्या होती है 2, यानी कि एक जोड़ी, ठीक है। अब फ्रेंड आपको क्या समझना है कि लिंग गुणसूत्र कैसे होते हैं, यानी कि नर में लिंग गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है फ्रेंड, ये आपको समझना है। तो नर में लिंग गुणसूत्रों की संख्या होती है 2, मादा में भी 2 होती है। कौन कौन से गुणसूत्र होते हैं? तो नर में लिंग गुणसूत्र होते हैं एक्स तथा वाई, यानी कि एक्स वाई जो होते हैं फ्रेंड, ये नर में, नर के लिंग गुणसूत्र है। नर से जो होगा फ्रेंड लिंग निर्धारण वो एक्स वाई गुणसूत्र, ठीक है। और मादा में क्या होते हैं, ये दोनों समान होते हैं, एक्स तथा एक्स, यानी कि बराबर कीजिए तो एक्स एंड एक्स, ठीक है। तो नर में लिंग गुणसूत्र यानी कि जो लिंग का निर्धारण करते हैं वो होते हैं फ्रेंड कितने, दो, कौन कौन, यक्स तथा वाई, यानी कि अलग अलग होते हैं। और मादा में लिंग गुणसूत्र कितने होते हैं, दो, लेकिन ये दोनों समान होते हैं, एक्स तथा एक्स, ठीक है। अब इन्हीं गुणसूत्रों की सहायता से फ्रेंड क्या होगा, निर्माण होगा किसका फ्रेंड, नर या मादा हम पहचान पाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है फ्रेंड, यहां पर लिखना है नर और यहां पर आपको लिखना है मादा, ठीक है। तो आप ऐसे भी इसको कर सकते हैं, नर और ये है फ्रेंड मादा, ठीक है। ये आप लोग समझिए सबसे पहले। अब देखिए फ्रेंड, मैंने आपको बताया कि नर में कौन कौन से गुणसूत्र होते हैं, एक्स एंड वाई, ठीक है। मादा में कौन कौन से गुणसूत्र होते हैं, एक्स एंड एक्स, ठीक है। दोनों प्रकार के गुणसूत्र नर में एक्स और वाई होते हैं फ्रेंड, ये वाई है, आप लोग अच्छे से समझिए यहाँ पर ये वाई गुणसूत्र है। और मादा में कौन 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 से गुणसूत्र होते हैं, एक्स एंड एक्स, ये मेल है ये फीमेल है। अब फ्रेंड मैंने आपको बताया है कि जब युग्मक बनते हैं फ्रेंड, ये है जनक, इन्हें हम लोग कहते हैं जनक यानी कि फादर। जनक जो होते हैं फ्रेंड जिनसे संतान की उत्पत्ति होती है, दोनों जनक हैं, ये नर ये मादा है, दोनों को जनक कहा जाएगा। अब फ्रेंड जब युग्मक बनते हैं, जनक से जब युग्मक बनते हैं तो वो क्या होते हैं, आधे आधे चले जाते हैं, यानी कि पृथक्करण का नियम लागू हो जाता है, ठीक है। तो देख सकते हैं आप लोग क्या होगा फ्रेंड अभी। तो देखिए फ्रेंड यहां पर आप लोग दो युग्मक यहां निर्मित होंगे, दो युग्मक यहां पर निर्मित होंगे। तो फ्रेंड एक यक्स आप लोग देख सकते हैं, जब जनक से युग्मक बना तो एक यक्स यहां पर आया, वाई यहां पर आया, यानी कि ये युग्मक है फ्रेंड, ये क्या है, युग्मक। एक यक्स आया, अर्धसूत्री विभाजन यानी कि यहां पर जब हुआ तो पृथक्करण का नियम लागू हुआ। तो जनक से जब युग्मक बनते हैं तो आधे आधे पृथक हो जाते हैं, तो यक्स यहाँ पर और वाई यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए मादा में क्या हुआ, एक यक्स यहाँ पर, एक यक्स, दोनों यक्स आए हुए हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ दोनों यक्स हैं तो अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप दोनों यक्स रहेंगे। अब फ्रेंड देखिए क्या होगा, लिंग का निर्धारण यहाँ से किस प्रकार होगा, तो आप लोग इसे समझने का प्रयत्न कीजिए। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर इससे इस, इसको मिलाएंगे, क्योंकि इस इस लिंग गुणसूत्र से इस लिंग गुणसूत्र को, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड क्या करेंगे, यहां से हम लोग यानी कि इसको हम लोग इससे मिलाएंगे, किससे, इस वाले लिंग गुणसूत्र से। पहले आप इससे इन दोनों को कीजिए, संकरण कराइए, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम इसको जो है फ्रेंड इससे मिलाएंगे, ठीक है, और जो ये है फ्रेंड इसको हम इससे मिला देंगे। यानी कि फ्रेंड क्या करना है, आप लोग सिंपली यहां पर समझिए तभी आपके समझ में आएगा। आपको करना क्या है, सबसे पहले आप इस एक्स को इन दोनों से मिला दीजिए, फिर इस वाई को इन दोनों से मिला दीजिए। चार प्रकार के युग्मक बनेंगे फ्रेंड। अब उन चारों प्रकार के युग्मकों को आप समझिए, यहां पर आप लोग समझिए कि कैसे बनेंगे वो चारों प्रकार के युग्मक, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड यहां पर एक यक्स और एक्स को आपने मिलाया, ठीक है, तो बना क्या फ्रेंड, ब्लू पेन से हम लिखते हैं कि एक्स एंड एक्स, क्योंकि इस यक्स को आप एक्स से मिलाएंगे तो एक्स और एक्स बनेगा, ठीक है। अब आप इस एक्स को इस एक्स से मिलाए तो एक्स और एक्स बनेगा। आप इस वाई को इस एक्स से मिलाएं तो एक्स एंड वाई बनेगा। आप इस वाई को इस एक्स से मिलाएं तो एक्स एंड वाई बनेगा। फ्रेंड मैंने आपको बताया था कि अगर दोनों समजात गुणसूत्र हैं, यानी कि सम, समजात, सॉरी फ्रेंड, यहां पर मतलब दोनों समान गुणसूत्र हैं, एक्स और एक्स दोनों है, तो ये होगा फीमेल यानी कि मादा।
मादा होगा, ठीक है, जो संतान होगा। ये भी मादा, क्योंकि दोनों एक्स एक्स है। ये एक्स वाई है फ्रेंड, ये होगा नर और ये होगा नर। तो फ्रेंड यहां पर आप लोगों को क्या समझ में आया कि जो मादा है उसका क्या गुणसूत्र होता है, एक्स एक्स, और मादा का एक्स एक्स, और नर का वाई एक्स वाई और नर का एक्स वाई, ठीक है। तो इस प्रकार से होता है लिंग निर्धारण। अब क्या हुआ फ्रेंड, जब एक्स एक्स और एक्स वाई नर और मादा का आपस में संकरण कराया गया तो 50% नर बना और 50% मादा, ठीक है। तो आगे देखिए क्या होगा। तो फ्रेंड 50% नर बनेगा और 50% क्या बनेगा, मादा, यानी कि 50% जो संतान होगी फ्रेंड वो होगी नर और 50% संतान क्या होगी, मादा होगी, ठीक है। अब फ्रेंड एक चीज आपको यहां पर नोट पॉइंट के रूप में लिखना है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या आप लोग उसे जानते हैं? नहीं जानते हैं तो मैं बताता हूं। तो देखिए फ्रेंड, जो मनुष्य का यानी कि नर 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 का वाई गुणसूत्र ही जो है नर तथा मादा का लिंग निर्धारण करता है। यानी कि फ्रेंड जो नर का वाई गुणसूत्र है वही जो है उसी के कारण जो है लिंग का निर्धारण होता है। कैसे? नर का वाई गुणसूत्र ही यह पता करता है कि जो होने वाली संतति है वो नर होगा या मादा होगा, ठीक है। उसी के कारण ये सब पता चलता है कि नर का जो वाई गुणसूत्र है इसी से हमें नर और मादा का लिंग निर्धारण करना है, ठीक है। तो नर का वाई गुणसूत्र ही जिम्मेदार होता है किसके लिए, नर तथा मादा का लिंग निर्धारण करने के लिए। तो फ्रेंड आई होप कि आपको इतना तो समझ में आ ही चुका होगा कि लिंग निर्धारण किस प्रकार से होता है। तो आप लोग समझ जाइए कि अगर एक्स एक्स और एक्स वाई यानी कि नर और मादा के गुणसूत्र, ठीक है, का हम संकरण कराएं तो क्या बनेगा, 50% नर बनेगा और 50% मादा बनेगा। तो आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड और चलिए हम लोग एक बार इसे फिर से और अगेन थोड़ा सा देख लेते हैं ताकि आपके समझ में आ सके, ठीक है। तो एक बार फिर से हम लोग देखते हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं लिंग निर्धारण। तो सबसे पहले इसका डेफिनेशन देखिए। लिंग निर्धारण ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम लैंगिक जनन से उत्पन्न होने वाले नया प्राणी को पता लगा सकते हैं कि वह नर है या मादा, ठीक है। अब नीचे देखिए, लिंग का निर्धारण जो है फ्रेंड गुणसूत्रों की संख्या, गुणसूत्रों पर निर्भर करता है, यानी कि गुणसूत्र ही लिंग निर्धारण के लिए जिम्मेदार होते हैं। आगे देखिए फ्रेंड, मनुष्य में कुल गुणसूत्रों की संख्या 46 यानी कि 23 जोड़ी होती है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा। उसके बाद दैहिक या कायिक गुणसूत्र, यानी कि मनुष्य के गुणसूत्र दो प्रकार के होते हैं, एक है दैहिक या कायिक अथवा समजात गुणसूत्र, ये होते हैं 44, इनकी संख्या होती है यानी कि 22 जोड़ी। एलोसोम या लिंग गुणसूत्र की संख्या होती है 2 यानी कि एक जोड़ी। अब नर में लिंग गुणसूत्रों की संख्या होती है फ्रेंड एक्स तथा वाई, यानी कि नर में लिंग गुणसूत्र होते हैं यक्स तथा वाई, ठीक है, यक्स वाई। और मादा गुणसूत्र क्या होता है, मादा का लिंग गुणसूत्र एक्स तथा एक्स, दोनों एक्स होते हैं। अब फ्रेंड जब हम एक्स तथा एक्स यानी कि एक्स वाई का जब हम फ्रेंड नर और मादा का आपस में संकरण कराए, यानी कि आपस में इन, इनका निषेचन करवाया, संकरण करवाया फ्रेंड इनके गुणसूत्रों, लिंग गुणसूत्रों का, तो क्या प्राप्त हुआ। यहाँ पर हमने मेंडल का नियम लगाया, मेंडल का नियम यहाँ पर लगे, ठीक है, और ये जो है युग्मक भी प्राप्त हुए। तो देखिए मैंने एक्स एक्स और एक्स वाई लिया, एक्स वाई नर और एक्स एक्स मादा, ठीक है। अब इनके युग्मक सबसे पहले पृथक्करण का नियम लागू हुआ, युग्मक पृथक हुए। अब यहां से देखिए फ्रेंड क्या हुआ, लिंग का निर्धारण हो गया। तो 50% नर प्राप्त हुआ हमें, 50% देखिए मादा प्राप्त हुआ, ठीक है, 50% नर 50% मादा। तो नर का वाई गुणसूत्र ये पता करता है कि जो संतति है वो नर होगा या मादा होगा। तो फ्रेंड आई होप कि आपको जो है फ्रेंड वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए फटाफट, और नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, हम मिलेंगे एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए फ्रेंड धन्यवाद।